नमस्कार, मैं हूँ फरहान और एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। अब थोड़ा नागरिकता संशोधन विधेयक से एक हटके मसला सामने आया है। लगातार समाचार नागरिकता संशोधन विधेयक पे ही हो रहे हैं। मुद्दा यह है कि जिस तरह रोजगार कम होता जा रहा है, घट गया है, अर्थव्यवस्था गिर चुकी है और अर्बन क्षेत्रों से निकलकर, शहरी क्षेत्रों से निकलकर अब गांवों की तरफ कूच कर दिया है ग्रामीणों ने। यहाँ तक कि मनरेगा के लिए भी पैसा नहीं बचा है सरकार के पास। अब वह उस बजट को भी सामने नहीं ला सकती है, अब वह पैसा नहीं आवंटित कर सकती है मनरेगा के लिए। तो यहीं अब रेलवे कर्मचारियों पर भी गाज गिर गई है भारतीय जनता पार्टी की। उन्होंने कहा है कि 50% कर्मचारी कम कर दिए जाएंगे रेलवे विभाग से। सबसे बड़ा रेलवे विभाग है विश्व का, उसके बाद चाइना का भी नंबर आता है। कह रहे हैं कि चाइना के आधार पर अब हम इस काम को करेंगे। इस वक्त कितना बड़ा रोजगार जाने वाला है, आपने देखा बीएसएनएल, एयर इंडिया और अब हिंदुस्तान पेट्रोलियम बिकने वाला है। इस संबंध में कितने लोगों का रोजगार गया है, कितने कर्मचारियों के पैसे रोक लिए गए हैं, पीएफ का घोटाला भी आपको पता ही होगा, इस पर भी हमने चर्चा की थी अपने एक कार्यक्रम में। अब गाज गिरी है रेलवे विभाग पर। अब वहां भी कह दिया गया है कि 50% लोगों का रोजगार छीन लिया जाएगा। हम बता दें, कह रहे हैं कि 30 साल जो नौकरी कर चुके हैं और 55 साल की आयु के कर्मचारी हैं, अब उन्हें रिटायर कर दिया जाएगा, उन्हें हटा दिया जाएगा। यह सरकार फैसले क्यों ले रही है, इसका कारण क्या हो सकता है? क्या विभाग को का विस्तार होगा इससे? बिल्कुल नहीं। सरकार के पास पैसा ही नहीं बचा है। वह कह रहे हैं कि लगभग साठ लगभग साठ फीसदी पैसा जो है, जो रेलवे साठ फीसदी पैसा रेलवे की कमाई का जो साठ फीसदी आता है, वह कर्मचारियों के वेतन पर ही चला जाता है। अब कर्मचारियों को तो वेतन देना ही पड़ेगा और सरकार के पास पैसा बचा नहीं है। अब वह रेलवे का पैसा भी हड़पना चाहती है। जिस तरह आईडीबीआई बैंक और एलआईसी को मर्ज कर दिया, उससे शेयर खरीदवा लिए, पैसा भारतीय जनता पार्टी की जेब में। और लगातार एसेट्स बेचे जा रहे हैं, चाहे वो बीएसएनएल हो, हिंदुस्तान पेट, भारत पेट्रोलियम हो या एयर इंडिया हो, वह पैसा कहाँ जाने वाला है? भारतीय जनता पार्टी की जेब में, सत्ताधारियों की जेब में। तो अब जो रेलवे का साठ फीसदी पैसा कर्मचारियों के वेतन में जा रहा है, यह तो आपकी मजबूरी नहीं, हम कहेंगे यह उनका अधिकार है, उनको वेतन मिलेगा और आप कोई अपनी जेब से वह वेतन नहीं दे रहे हैं। यह वेतन हमारे ही टैक्स से भरपाई की जाती है, उस वेतन की जो कमाई होती है वह हमारे ही पैसे से जाती है। तो आप ये क्यों कह रहे हैं कि साठ फीसदी पैसा जो है कमाई का पैसा है वह उनके वेतन पर जा रहा है, इसलिए हम पचास फीसदी कम कर देंगे कर्मचारियों को। फिर वह पैसा कहाँ जाएगा? क्या रेलवे विभाग सुधर जाएगा? क्या ट्रेन समय से आने लगेंगी? उनकी गिनती बढ़ जाएगी? उनके किलोमीटर पर प्रभाव आ जाएगा? पटरियां ज़्यादा बिछ जाएंगी? क्या ऐसा होने वाला है आने वाले समय? बिल्कुल नहीं।
आप देख रहे हैं लगातार भारतीय जनता पार्टी के पास पैसा खत्म हो चुका है। जिन योजनाओं की उन्होंने बात की थी, जिन योजनाओं के बल पर वह सत्ता पर आए थे, सत्ता को काबिज किया था, अब उन योजनाओं को पूरा करने के लिए ही पैसा नहीं है उनके पास। तो अब यह गाज गिर गई है रेलवे के कर्मचारियों पर। अब उसमें आने वाले समय में क्या वह भी हड़ताल पर बैठेंगे, प्रदर्शन करेंगे, देखने वाली बात यह होगी। लेकिन आपकी राय महत्वपूर्ण है, अपनी राय इस संबंध में अवश्य दें। कार्यक्रम पसंद आ रहा है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा, नमस्कार।